हेलो दोस्तों, मेरा नाम Mann Singh और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं MK Vlogs. तो दोस्तों आप सब कैसे हैं? आई होप कि सब ठीक ठाक होंगे, आपका परिवार बिल्कुल ठीक ठाक होगा। दोस्तों हर बारी की तरह आज मैं एक नई कंट्री की आपके सामने वर्क परमिट की वीडियो लेकर आया हूँ। दोस्तों ये कंट्री का नाम आपने बिल्कुल सुना होगा और मेरे हिसाब से काफ़ी लोगों ने अप्लाई भी किया होगा इस कंट्री के वर्क परमिट के लिए। और अगर आप विस्तार से और कुछ जानना चाहते हो, यहाँ पर जॉब सेक्टर कैसे हैं और यहाँ पर इन डिमांड जॉब कौन सी है और कौन-कौन से वीज़े यहाँ पर मिलते हैं और क्या हम लोगों को वहाँ जाना सेफ़ है या नहीं है, तो बने रहिए मेरे चैनल के साथ। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दें, लाइक कर दें, शेयर भी कर दें और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर लिखें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखा करें, तभी आप लोगों को पता लग पाएगा कि हम लोग जिस देश की वीडियो देख रहे हैं उस देश का वर्क परमिट का प्रोसेस क्या है, डिमांड जॉब कौन-कौन सी है, जॉब सेक्टर कौन-कौन से हैं, यहाँ का जो बेसिक कल्चर है वो कैसा है। तो दोस्तों जब तक आप शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियोस को नहीं देखोगे तब तक आप लोगों को बिल्कुल उस देश के बारे में पता नहीं लग पाएगा कि हम लोगों, हम लोग कैसे वहाँ पर जा सकते हैं, कैसे जॉब कर सकते हैं। दोस्तों जो, अ, देश की मैं आज बात कर रहा हूँ वो देश का नाम है Poland. Poland तो आप लोगों ने सुना ही होगा, मैक्सिमम आप लोगों लोग बात भी करते हैं Poland जाने की। मैं काफ़ी अपने कमेंट बॉक्स में देखता हूँ कि लोग बोलते हैं सर Poland के ऊपर एक वीडियो बनाएं कि वहाँ पर जॉब सेक्टर क्या क्या, क्या हम वहाँ पर वर्क कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो मैंने जब देखा भी काफ़ी लोग इसकी डिमांड कर रहे हैं, तो मैं सोचा चलो आज मैं आप लोगों को Poland की वीडियो के बारे वीडियो बनाता हूँ और Poland के बारे में आप लोगों को बताता हूँ। तो सबसे पहले हम Poland के बेसिक की बात करते हैं। तो बेसिक जानना बहुत ज़रूरी होता है एक वर्कर के लिए। अगर वर्कर को बेसिक नहीं पता होगा, उस देश के बारे में नहीं पता होगा तो थोड़ा मुश्किल हो सकता है। तो बेसिक आप, अ, गूगल पे भी जाके सर्च कर सकते हैं, विकीपीडिया पढ़ सकते हैं। थोड़ा सा बेसिक मैं आप लोगों को मोटा मोटा बताता हूँ पाँच छः लाइन का, बाकी आप अगर डीपली पढ़ना चाहते हो गूगल पर जाइए, Poland लिखिए, वहाँ की विकीपीडिया के बारे में लिखिए, वो आप लोगों को विस्तार से सब कुछ बता देगा Poland के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बताता हूँ कि Poland जो कंट्री है वो एक टूरिस्ट और वर्किंग कंट्री है। वहाँ पर लोग घूमने के लिए भी जाते हैं और वहाँ पर जॉब के लिए भी जाते हैं। तो ये कंट्री सेंट्रल यूरोप में आती है और इसको रिपब्लिक ऑफ Poland भी बोला जाता है। कैपिटल है वॉर्सा और ये बहुत बड़ी सिटी है, काफ़ी इंडस्ट्रियल एरिया है ये, और ऑफिशियल लैंग्वेज है पॉलिश, यहाँ पर इंग्लिश भी बोली जाती है। और जो यहाँ पर जिस धर्म के लोग रहते हैं वो है क्रिश्चियन और कैथोलिक, और काफ़ी और भी धर्म के लोग रहते हैं, मगर इतनी कैटेगरी नहीं है उनकी, इतनी पब-, पब्लिक नहीं है, मगर मैक्सिमम जो, अ, ज़्यादा परसेंट जिनका है वो है क्रिश्चियन लोग और कैथोलिक लोग हैं। जो इसकी करेंसी है वो है Poland जोलोटी, और इसका जो रेट इंडिया में है वो 19 या 20 रुपए के बीच में वेरिएशन करता रहता है, कभी थोड़ा सा कम ज़्यादा होता रहा है शेयर मार्केट की वजह से।
नियर बाय कंट्री कौन कौन सी हैं इसकी? Lithuania, Belarus, Ukraine, Slovakia, check Republic and Germany. ये एक बिल्कुल सेफ कंट्री है। जो कंट्री टूरिस्ट प्लेस कंट्री होती है वो बिल्कुल सेफ होती है। और यहाँ पर टूरिस्ट प्लेस कंट्री क्यों है? क्योंकि यहाँ पर नेचुरल ब्यूटी बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर वर्ल्ड के बहुत पुराने पुराने किले हैं जिनको देखने के लिए वर्ल्ड के लोग यहाँ पर आते हैं, उनकी नेचुरल ब्यूटी को देखने के लिए यहाँ आते हैं, तो तभी यहाँ पर टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आते हैं। अभी बात करते हैं Poland के जॉब सेक्टर की। अभी Poland के अंदर जॉब सेक्टर कौन कौन से हैं? देखो, सबसे पहले है सर्विस, फिर है बेवरेज, फिर chemical, coal mining, food processing, iron and steel, glass, machine building, ship building, textiles. तो ये यहाँ के जॉब सेक्टर हैं जो बड़े-बड़े जॉब सेक्टर हैं, यहाँ पर बड़े-बड़े वर्क होते हैं यहाँ पर। और इनके अंदर इन डिमांड जॉब्स खुलती है, और भी काफ़ी हैं, जैसे कि इन डिमांड जॉब्स हैं जो ब्लू कॉलर एम्प्लॉइज़ हैं। ब्लू कॉलर का मतलब है जो फील्ड में वर्क करते हैं, जो कि मशीनों के साथ वर्क करते हैं, जो कि बिल्डिंगों के अंदर जाके वर्क करते हैं, उनको बोलते हैं ब्लू कॉलर एम्प्लॉयर। जैसे कि इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर, कारपेंटर या और भी ट्रेड के बंदे हैं, वो हैं ब्लू कॉलर एम्प्लॉय जो, जो कि फिजिकली अपने हाथों से वर्क करते हैं। आ, अब उसके बाद है ट्रेड वर्क, मीन की सेल वर्क, सेल वर्क भी बोल देते हैं उसको, जैसे कि food, real estate, tour, sales, और भी काफ़ी ऐसे वर्क हैं। आप गूगल पे ज़रूर सर्च करें, आपको पता लग जाएगा। फिर है driver, bus driver, truck driver, उसके बाद है technician, shopkeeper, manager, engineer, IT specialist, accountant, reception, HR, hotel, transport, food, chef, bakers, और बहुत हैं वहाँ पर। अगर मैं बताऊंगा तो काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी, इसके करके आप भी गूगल पर जाकर सर्च करके ज़रूर देखिए, आप लोगों को पता लग पाएगा कि वहाँ पर इन डिमांड जॉब कौन कौन सी है, कौन कौन से ट्रेड में क्या क्या चाहिए। तो आप लोग ज़रूर इस चीज़ को ज़रूर देखा करें, आप चेक करें, तभी आप लोग वहाँ पर जॉब के लिए अपना रिज्यूम सेंड कर पाएंगे। अभी बात करते हैं वर्क परमिट वीज़ा भी कौन कौन सा वीज़ा वहाँ पर लगता है। <clears throat> वहाँ पर पहला वीज़ा है वर्क परमिट टाइप ए। ये नॉर्मली एक फॉरेनर वर्कर के लिए वीज़ा होता है जो कि Poland के एम्प्लॉयर से वहाँ की कंपनी के में नॉर्मली वर्क करने के लिए जाता है। मैक्सिमम यही वीज़े पर लोग वहाँ पर वर्क परमिट पे जाते हैं। दूसरा है work permit type C and E, जो कि कोई कंपनी किसी वर्कर को ट्रांसफ़र करती है। मीन कि मान लो कि एक कंपनी इंडिया में है, वहाँ पर वर्कर काम कर रहा है, उसको ट्रांसफ़र कर दिया Poland में, भी आप जाइए Poland में हमारी कंपनी, वहाँ पर आप जाके वर्क कीजिए, तो उसको मिलता है टाइप सी और ई वीज़ा। अगला है बिजनेस वीज़ा। मेन की बिजनेस वीज़ा वो चीज़ है कि जैसे किसी कंपनी के पास आप मीटिंग के लिए जा रहे हैं, किसी बिजनेस की मीटिंग के लिए जा रहे हो, वहाँ से आपने कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट का वर्क करना है और आप बिजनेस मैटर के लिए वहाँ पर किसी कंपनी से टाई अप या एम्प्लॉयर से टाई अप होने के लिए जा रहे हो, तो उसको सी और डी वीज़ा मिलता है। फिर है फ्रीलांसर।
इंटरप्राइजेस वीज़ा मीन कि ये एक वीज़ा है जब आपने वहाँ जाके अपना बिजनेस खोलना है तो उसके लिए मिलता है फ्रीलांसर इंटरप्राइजेस वीज़ा। तो दोस्तों ये है टाइप वीज़े के। अभी हमने इस वीज़े पर कैसे जा सकते हैं, देखो हर एक video में बताता हूँ। आप जिस देश की video देख रहे हैं, अगर आप उस देश में जाना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं, तो सिंपल सी बात है, गूगल पर जाएं, उस देश का नाम लिखें, आगे लिखें JOB Portal, आपको JOB Portal आ जाएंगे। वहाँ से एक एक JOB Portal को खोलें, उसमें रजिस्ट्रेशन करवाएं। एक छोटा सा कॉलम होता है, नाम, as, phone number, email ID, ये इसी भरना पड़ा, रजिस्टर्ड करवा लीजिए। इसका रजिस्टर्ड का ये फ़ायदा होता है कि जैसे आप रजिस्टर्ड करवाते हो, जैसे इन देशों में कोई वैकेंसी निकले, सबसे पहले आपको मेल आईडी के थ्रू मैसेज मिल जाता है। तो उसके बाद क्या है कि वहाँ पर जाएँ, उस JOB Portal पर जाके देखें कि आपने जिस ट्रेड में पढ़ाई की है, एक्सपीरियंस लिया, क्या उस ट्रेड के हिसाब से वैकेंसीज़ हैं। अगर वैकेंसीज हैं तो आप वहाँ पर इंटरनेशनल रिज्यूम सेंड कर दीजिए। हाँ, मैंने रिज्यूम के ऊपर मैंने अपनी पिछली video बनाई हुई है, आप पिछली video में जाके पहले देखिए कि रिज्यूम कैसे बनाना है, क्या कौन-कौन से फॉर्मेट में बनाना है और कैसे कैसे आप लोग रिज्यूम को टाइप कर सकते हैं। रिज्यूम के बारे में, सीवी के बारे में दोनों को डिफरेंट मैंने बताया हुआ है। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा। बाकी आप लोग आई बटन जो ऊपर दिख रहा है उस पर डायरेक्ट क्लिक करके आप रिज्यूम की वीडियोस को देख सकते हैं, आपको पता लग जाएगा। तो रिज्यूम सेंड किया, उसके बाद क्या एम्प्लॉयर ने, कंपनी ने आपका रिज्यूम को स्टडी किया। स्टडी करने के बाद लगा कि ये पर्सन हमारे देश में, मेरी कंपनी में आके काम कर सकता है, तो वहाँ पर वो क्या करता है कि आपको जॉब ऑफर लेटर सेंड कर देता है। अभी जॉब ऑफर लेटर सेंड करने से पहले और भी प्रोसेस हैं, क्योंकि उसको परमिशन लेनी पड़ती है वहाँ की Government से, यानी मतलब मिनिस्ट्री ऑफ लेबर से वहाँ पर परमिशन लेनी पड़ती है। उसके लिए उसका एक टेस्ट होता है। टेस्ट का मतलब ये नहीं है कि आप रिटन टेस्ट दो, वो नहीं, वो Government देखती है कि इस कंपनी ने या इस एम्प्लॉयर ने पहले हमारे देश में एडवर्टाइजमेंट की, क्या यूरोप कंट्रियों में एडवर्टाइजमेंट की, अगर इसको कोई वर्कर नहीं मिला है तब वो उसको बोलता है ठीक है आप ऐसे कीजिए, आप इसको जॉब ऑफर लेटर सेंड कर दीजिए। फिर वो जॉब ऑफर लेटर सेंड करता है, फिर वो आपके मेल पर डॉक्यूमेंट मंगवाता है। डॉक्यूमेंट आप फटाफट एक बना के रखिए और फटाफट सेंड कर दीजिए। सेंड करने के बाद फिर वो आपका work permit अप्लाई करता है। Work permit मिलने के बाद आपने यहाँ से सीधा Poland के लिए जाना है। वहाँ पर जाके जाते ही आपने रेजिडेंस वीज़ा अप्लाई करना है। जब तक आप रेजिडेंस वीज़ा अप्लाई नहीं करोगे वहाँ पर आप काम नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ रहने के लिए आप लोगों को वीज़ा ज़रूरी होता है। और वर्क वीज़ा काम करने के लिए, रहने के लिए एक अलग से वीज़ा लेना पड़ेगा। जब दोनों आपके पास आ जाते हैं तो आप Poland में बेधड़क काम कर ले कर सकते हैं। अभी बात करते हैं वैलिडिटी। भी वैलिडिटी कितनी होती है, ये डिपेंड करता है वहाँ की कंपनी के ऊपर कि आपको कंपनी कितने साल का वीज़ा देती है। मैक्सिमम दो साल या तीन साल से ज़्यादा वीज़ा नहीं मिलता है। कंपनी दो साल तक आपको कोई काम दे सकती है, दो साल तक आप वर्क कीजिए। अगर कंपनी को दो साल के बाद लगेगा कि कंप्लाई बहुत अच्छा है, इसने बहुत अच्छा काम किया, इसकी वजह से हमारी कंपनी में ग्रोथ हुआ है और ये इसकी कोई शिकायत भी नहीं है और इसको हम लोग और काम देते हैं, इसका वीज़ा एक्सटेंड करवाते हैं, तो वो करवा सकते हैं। डिपेंड करता है आपके बिहेवियर पर, आपके काम के ऊपर, आपका जो बोलने का ढंग है उसके ऊपर। ये सारी चीज़ें वहाँ पर मेंटेन करके रखें और उसके बाद क्या कि कंटिन्यू आप वर्क करते रहें। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को Poland के बारे में बता दिया है कि आप Poland में कैसे जा सकते हैं, कौन सा जॉब सेक्टर है, इन डिमांड जॉब क्या-क्या है और वहाँ पर प्रोसेस क्या है जाने का। तो मेरे हिसाब से आप लोगों ने पूरी वीडियो देखी होगी। अगर समझ में नहीं लगा तो आप दोबारा से वीडियो को देखें। मैंने आप लोगों को सरल भाषा में समझा दिया है, आप लोगों को नहीं समझ में आता तो, तो आप दोबारा वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों ये मेरी एक Poland के लिए एक छोटी सी वीडियो थी। आप लोगों को कैसी लगी मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो दोस्तों अभी मैं आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ। मेरी तरफ से आप लोगों को प्यार भरी सत श्री अकाल, जय हिंद।